कैंसर को हराया, टीम को विश्व विजेता बनाया, युवराज जैसा बेटा पैदा करके दिखाइए, युवी को भारत रत्न देना चाहिए, युवी के पिता योगराज सिंह का बड़ा बयान। भारत को दो बार विश्व विजेता बनाने वाले yuvraj singh के पिता योगराज सिंह जब भी मीडिया के सामने आते हैं तो पूर्व कप्तान msdhoni पर खुलकर बोलने से पीछे नहीं हटते। उन्होंने एक बार फिर धोनी को बड़ा क्रिकेटर बताते हुए कहा कि वह बड़ा क्रिकेटर है, इसका सम्मान करता हूं, लेकिन व्यक्ति के तौर पर उन्होंने मेरे बेटे yuvraj singh के साथ जो किया उसके लिए कभी भी माफ नहीं कर पाऊंगा। साथ ही उन्होंने इंटरव्यू में युवी को भारत रत्न से सम्मानित किए जाने की मांग भी की है। पूर्व क्रिकेटर yuvraj singh के पिता योगराज सिंह का कहना है कि धोनी की वजह से युवराज का क्रिकेट करियर चार साल पहले ही खत्म हो गया। एक यूट्यूब चैनल पर बात करते हुए योगराज सिंह ने धोनी पर युवराज के साथ भेदभाव करने का आरोप लगाया और कहा कि धोनी को अपने किए पर पछतावा होना चाहिए। yuvraj singh लंबे समय से धोनी पर युवराज के करियर को प्रभावित करने का आरोप लगाते रहे हैं। उनका कहना है कि धोनी ने जानबूझकर युवराज को मौके नहीं दिए, जिससे उनका करियर समय से पहले ही खत्म हो गया। yuvraj singh ने अपने इंटरव्यू में कहा, मैं msdhoni को कभी माफ नहीं करूंगा, उसे खुद को आईने में देखना चाहिए। वह एक बहुत बड़ा क्रिकेटर है, उसे सलाम करता हूं, लेकिन उसने मेरे बेटे के साथ जो किया वो अच्छा नहीं है। अब सब कुछ सामने आ रहा है और इसे कभी भी माफ नहीं किया जा सकता। उन्होंने आगे कहा, उस आदमी ने मेरे बेटे की जिंदगी बर्बाद कर दी। युवी चार पाँच साल और खेल सकता था। मैं सभी को चुनौती देता हूं कि वे युवराज जैसा बेटा पैदा करें। gautamgambhir और वीरेंद्र सहवाग ने भी कहा कि yuvraj singh जैसा दूसरा खिलाड़ी कभी नहीं होगा। भारत को उसे कैंसर से जूझते हुए खेलने और देश के लिए विश्व कप जीतने के लिए भारत रत्न से सम्मानित करना चाहिए। आपको बता दूं कि yuvraj singh को 2011 विश्व कप के दौरान कैंसर हुआ था। इसके बावजूद वह खेलते रहे और प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी रहे। कैंसर को हराकर उन्होंने सितंबर 2012 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में वापसी की। दिलचस्प बात यह है कि yuvraj singh ने भी खुद भी एक इंटरव्यू में माना था कि धोनी के साथ उनके करीबी रिश्ते नहीं रहे। उन्होंने एक पॉडकास्ट पर बात करते हुए कहा था कि मैं और माही यानी महेंद्र सिंह धोनी करीबी दोस्त नहीं है। हम क्रिकेट की वजह से दोस्त थे, हम साथ खेलते थे। मेरी लाइफस्टाइल उनसे बहुत अलग थी, इसलिए हम कभी भी करीबी दोस्त नहीं थे। हम सिर्फ क्रिकेट की वजह से दोस्त बने थे। हालांकि कैंसर पर मात करते हुए वापसी के बाद युवराज पहले जैसा प्रदर्शन नहीं कर पाए और उनका प्रदर्शन चढ़ाव उतार से भरा रहा। इसका नतीजा यह हुआ कि 2014 और t20 वर्ल्ड कप 2017 के चैंपियन ट्रॉफी के बाद उन्हें भारतीय टीम में जगह नहीं मिली। 2015 के वनडे विश्व कप के लिए भी उन्हें टीम में नहीं चुना गया, जिसकी कप्तानी धोनी के हाथों में थी। युवराज के पिता ने इसके लिए धोनी की जमकर आलोचना की थी। युवराज ने इसके बाद इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल में खेलना जारी रखा, लेकिन वह अपनी पुरानी सफलता को दोहरा नहीं पाए। और इसके बाद जून 2019 में yuvraj singh ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया, जिससे उनके शानदार करियर का अंत हो गया।
लेकिन फिलहाल उनके पिता योगराज सिंह ने एक इंटरव्यू में yuvi ko bharat Ratna देने की बात कही और सनसनी मचा दी है। वैसे आपको क्या लगता है, yuvraj singh को भारत रत्न देना चाहिए या नहीं, कमेंट्स करके बताइए। I hope ये जानकारी भरी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, तो वीडियो को एक लाइक करना और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ नए और रोचक जानकारी के साथ। तब तक धन्यवाद।